Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की pick a card reading है और आज हमारा ये क्वेश्चन है कि क्या वो आपकी call का intazar कर रहे हैं या नहीं। सो, अगर आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं या less to no contact situation में हैं, अगर नहीं भी हैं और आप जानना चाहते हैं कि आपके पर्सन को आपकी call का intazar है या नहीं, या वो आपका intazar करते हैं इन जनरल या नहीं, और आपसे बात करने का उनका दिल करता है या नहीं, ये हम जानने की कोशिश करेंगे। इस रीडिंग को आप मेल के लिए देख सकते हैं, फीमेल के लिए देख सकते हैं और सेम जेंडर के लिए भी देख सकते हैं। इसके अलावा इस रीडिंग को आप अपने एक्स के लिए देख सकते हैं, क्रश के लिए देख सकते हैं, हस्बैंड वाइफ सबके लिए ये रीडिंग बिल्कुल ओपन है। इसके अलावा मैं शुरुआत से पहले आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। Thank you so much. आप लोगों ने मुझे जितना सपोर्ट दिया है, जितना प्यार दिया है, मैंने आप लोगों से share किया था अपना डेक जो मैंने बनवाया है लव मैसेजेस का, और आज हर पाइल के लिए मैं वो लव मैसेजेस यूज़ करूँगी और हर पाइल के आखिर में लेटर्स और नंबर्स भी होंगे आप लोगों के लिए। So thank you so much again कि आप लोगों ने मुझे जितना प्यार दिया है, जितनी सपोर्ट दी है, जितनी दुआएं और कॉम्प्लीमेंट्स आप लोग देते हैं, I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. Thank you so much. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। इसके अलावा आ, मैं हमेशा ये कहती हूँ शुरू करने से पहले कि ये कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं। आपकी फ़ाइनल Destination सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। और शुरू करते हैं हम, बहुत सी बातें हो गई। सो, यहाँ पर इनिशियल्स भी रखे हैं मैंने और साथ ही साथ स्टोन्स भी। सो, अगर आप लोग अपने नेम इनिशियल से चूज़ करना चाहते हैं तो ए टू आई में जिनका आता है उनका ये है। Option number two is J to R and three is S to Z. तो तीनों में से जिनमें आपका नेम इनिशियल आता है आप देख सकते हैं। अगर आप अपने पार्टनर के नेम इनिशियल से देखना चाहते हैं तो भी आप देख सकते हैं। आपने कनेक्ट करना है अपनी इंटुइशन से, अपनी गट फीलिंग से। अगर आपको नहीं पता गट फीलिंग या इंटुइशन क्या है, आपका दिल क्या कह रहा है, दिल क्या चाह रहा है, आपने उसको फॉलो करना है और वही आपका आंसर होगा। सो, जिन लोगों ने स्टोन से सिलेक्ट करना है उनके लिए फर्स्ट ऑप्शन है ये pink diamond. Option number two is the blue diamond, royal blue, and option number three is the green diamond. तीनों में से उप्स, ये कुछ स्पेशल लग रहा है मुझे। <laughs> ओके, तीनों के टाइम स्टैम्प्स डिस्क्रिप्शन में हैं, स्किप करके आप अपना आंसर देख सकते हैं। अगर आप दो देखना चाह रहे हैं, तीनों देखना चाह रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। जैसे आपका दिल आपको गाइड करता है वैसे आपने सेलेक्ट करना है। और मैं स्टार्ट करूँगी ऑप्शन नंबर वन से।
जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर वन सेलेक्ट किया, यानी कि ए टू आई में अगर आपका नेम इनिशियल आता है और ये पिंक डायमंड आपने सेलेक्ट किया था तो आपकी रीडिंग होगी। सो हम देखेंगे कि क्या वो आपकी call का इस वक्त वेट कर रहे हैं या फिर वो आपका इंतज़ार करते हैं या नहीं, आपकी call का इंतज़ार करते हैं या नहीं, आपके कनेक्शन में क्या चल रहा है, क्या एनर्जीज़ हैं। जो भी एक्स्ट्रा मैसेजेस आएंगे आपके कनेक्शन से रिलेटेड वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी और चैनल्ड मैसेजेस भी होंगे। So first we have ace of swords, four of swords, five of wands, knight of swords, ten of cups, nine of pentacles, two of swords and karma. Okay, so यहाँ पर सोर्ड्स बहुत ज़्यादा हैं, सो एयर एनर्जी बहुत है यहाँ पर। लीब्रा, जेमिनाई, एक्वेरियस, यहाँ पर पाइसीज, कैंसर, स्कॉर्पियो भी है and Taurus, Virgo, Capricorn. But regardless of star signs, अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। आ, एक तो मुझे ये फील हो रहा है राइट ऑफ द बैट कि आपके पर्सन बहुत ज़्यादा सोचते हैं। Then we have chemistry, attraction, workaholic and facade. Okay, so आपके पर्सन बहुत ज़्यादा सोचते हैं, बहुत ज़्यादा। I feel के एक्शन बहुत कम लेते हैं और सोचते बहुत ज़्यादा हैं। इनके साथ आपकी रिसेंटली फ़ाइट हुई है, कोई आर्ग्यूमेंट हुआ है आप लोगों का, बहस हुई है या फिर बट कुछ ना कुछ हुआ है आप लोगों के दरमियान। मुझे ये फील हो रहा है कि आप इनके साथ कांटेक्ट में तो हैं, लेकिन आपकी इनके साथ लड़ाई होती है। आप लोग जब भी बात करते हैं आपकी बहस हो जाती है। सो, इन्हें आपकी call का intazar रहता है या नहीं? डेफिनेटली येस, क्योंकि ये सोचते बहुत ज़्यादा हैं और आपके बारे में भी बहुत ज़्यादा सोचते हैं। कन्फ्यूजन है, परेशान बहुत ज़्यादा हैं, बहुत विद इन जा रहे हैं इस वक्त। आपके पर्सन बहुत ज़्यादा डीपली सोच रहे हैं कि उन्हें क्या करना है, और ज़्यादा वो परेशान इसलिए भी हैं कि उनके फाइनेंसेस अभी ठीक नहीं हैं। मुझे कुछ लोगों के लिए फ़ील हो रहा है कि आपके पर्सन को इंडिपेंडेंट होना है या अभी वो इंडिपेंडेंट नहीं है। कुछ लोगों ने अपने कुछ टारगेट्स बनाए हुए हैं जो उन्होंने अचीव करने हैं, क्योंकि हमारे पास ये वर्काहोलिक का कार्ड आया है। मुझे फ़ील होता है कि आपके पर्सन शायद बहुत बिज़ी रहते हैं, आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देते हैं, क्योंकि वो चाहते हैं कि वो अपने लिए कुछ क्रिएट कर सकें, कुछ स्टेबल अपने लिए बना सकें, और इस वजह से शायद आपको वो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देते हैं। और डेफिनेटली आपकी call का ये intazar करते हैं क्योंकि आप दोनों की केमिस्ट्री बहुत ज़बरदस्त है, अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है एंड ऑफ कोर्स प्यार भी बहुत ज़्यादा है, because we have this ten of cups. So वो इमेजिन करते हैं आपके साथ एक हैप्पी फैमिली, इमेजिन करते हैं वो आपके साथ लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप।
कंप्लीट हैप्पीनेस। उनको फील होता है कि आप उन्हें फुलफ़िल करते हैं। मुझे कुछ लोगों के लिए फ़ील हो रहा है कि शायद उन्होंने आपके साथ कन्फेस नहीं किया है, but with this ace of swords and ten of cups मुझे लगता है कि वो बहुत जल्दी आपके साथ शेयर करने वाले हैं, वो बहुत जल्दी आपको बताने वाले हैं कि वो आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, कन्फेस करने वाले हैं आपसे अपनी जो भी फीलिंग्स हैं उनके दिल में आपके लिए। क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आपके दरमियान अगर नो कांटेक्ट चल रहा है, खामोशी चल रही है, जो भी लड़ाई हुई, आपके पर्सन बहुत तेज़ी से वापस आना चाहते हैं, they want to rush in और वो ख़त्म करना चाहते हैं इस फाइट को, इस बहस को, इस डिसएग्रीमेंट को। वो सेम पेज पर आपके साथ आना चाहते हैं क्योंकि वो बहुत विदिन जा रहे हैं आजकल, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं आपके बारे में। अगर आपने उन्हें call ना की तो वो डेफिनेटली आपको call करेंगे, मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है। और अगर काफ़ी अरसा हो गया, बहुत अरसा बीत गया, मे बी कुछ लोगों के लिए अगर एक साल बीत गया है, सो I feel कि आपके पर्सन को उनका कारमा मिल गया, उन्होंने फेस किया है, उन्होंने लेसन ले लिया है इस सेपरेशन से, उन्हें बहुत अफसोस है। और with this karma I feel कि उन्होंने ये सोचा था कि आपसे अलहदा होने के बाद या आपसे लड़ाई होने के बाद वो बहुत खुश रहेंगे, वो कूल रहेंगे, बट ऐसा नहीं था। आपसे जब लड़ाई हुई और ख़ामोशी हो गई आप दोनों के दरमियान, तो उन्हें बहुत सैडनेस हुई, बहुत परेशान रहे, वो बहुत ज़्यादा स्टक रहे, उनसे काम नहीं हो पा रहा था, उनका दिल नहीं लग रहा था किसी भी चीज़ में। और उन्होंने महसूस किया कि वो नहीं आपके बिना रह पा रहे हैं। उन्होंने महसूस किया कि वो आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड हैं, बार बार आपकी सोच, आपकी याद उनके जहन में आ रही है। सो I feel कि वो आपके दरमियान जो भी लड़ाई हुई, जो भी गुस्सा है, जो भी हुआ आप लोगों के दरमियान, उसे ख़त्म करना चाहते हैं। और अगर ख़ामोशी है आप लोगों के दरमियान, इस ख़ामोशी को तोड़ना चाहते हैं। वो डेफिनेटली intazar करते हैं आपकी call का, आपका intazar करते हैं, आपसे कब बात होगी, कब मुलाकात होगी दोबारा, वो इसका intazar करते हैं। और उससे भी ज़्यादा वो इस टेन ऑफ कप्स का intazar करते हैं। वो intazar कर रहे हैं कि कब हमारी ये यूनियन होगी, और उन्हें पता है कि इस यूनियन तक पहुंचने के लिए बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क चाहिए। और I feel के शायद वो पहले रेडी नहीं थे, पास्ट में रेडी नहीं थे, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन थी, उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि उन्हें ये चाहिए या नहीं चाहिए। बट now I feel कि वो ये समझ रहे हैं कि वो हार्ड वर्क करेंगे, क्योंकि वो बहुत डीप गए हैं, विद इन गए हैं, बहुत सोचा है उन्होंने इस सेपरेशन के अरसे में, और उन्हें ये बात रियलाइज़ हो रही है कि वो चाहते हैं ये टेन ऑफ कप्स, क्योंकि आप उन्हें फुलफ़िल करते हैं मोर देन एनीथिंग। आपका प्यार उन्हें बहुत ज़्यादा फुलफ़िल करता है, वो खुश हैं आप ही के साथ और प्यार करते हैं, और उन्हें पता है कि आप उन्हें ट्रूली अंडरस्टैंड करते हैं। आप दोनों की केमिस्ट्री ज़बरदस्त है, ऑन पॉइंट है, और वो चाहते हैं कि इस खामोशी को, इस सेपरेशन को अब ख़त्म किया जाए। They want to rush in, और वो बहुत क्लैरिटी के साथ आपकी तरफ आना चाहते हैं। वो डेफिनेटली आपका intazar करते हैं, आपकी call का।
बट अगर आपने call ना भी की तो मुझे ये महसूस हो रहा है कि कम्युनिकेशन आप लोगों, आप दोनों के दरमियान ओपन होने वाली है। सो अब हम आप लोगों के लिए कुछ चैनल्ड मैसेजेस निकाल लेंगे। दो तो हमारे पास ऑलरेडी आ गए हैं। ये मेरा डेक है जो मैं यूज़ कर रही हूँ और ये बहुत सारे आ गए हैं। चलें हम ये सारे ही रख लेते हैं channeled messages. So first we have this connection is intense. So maybe उन्होंने ऐसा इंटेंस कनेक्शन पहले अपनी लाइफ में कभी भी एक्सपीरियंस नहीं किया है, क्योंकि केमिस्ट्री बहुत है और अट्रैक्शन बहुत है। I am so under pressure, तो मे बी फैमिली प्रेशर हो सकता है, काम का प्रेशर है, because we have this workaholic और वो आपको बता रहे हैं कि I am so under pressure, मैं बहुत परेशान हूँ, बहुत सा काम है करने को। So next we have I don't deserve you. So उन्हें ये भी फील होता है कि शायद वो आपको डिज़र्व नहीं करते हैं और आप बेहतर डिज़र्व करते हैं। Facing my inner demons. So आपके पर्सन के कुछ डीप फियर्स हो सकते हैं जो सरफेस पर आए हैं और वो उनसे डील कर रहे हैं with this karma. I feel so lonely. So yes, आपके पर्सन को बहुत लोनली फील हो रहा है, बहुत सैड हैं वो और डेफिनेटली आपको मिस कर रहे हैं और वो फेस कर रहे हैं अपना कार्मा। अब हम आप लोगों के लिए कुछ लेटर्स और नंबर्स देख लेते हैं। ओके, लेटर्स और numbers. Okay, we have X, किसी के ये एक्स हो सकते हैं बट ज़रूरी नहीं। Then we have R, O, M, triple one. Then we have O again, I, three, J, N, N O no भी बनता है, देख लीजिए अगर आप कोई वर्ड बना सकें। <clears throat> I am sorry, M C G S U S 1111. So ये आप लोगों का ट्विन फ्लेम या सोलमेट कनेक्शन भी हो सकता है, because we have this chemistry और अट्रैक्शन। मे बी आप इनको मैनिफेस्ट कर रहे हैं या वो आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। मे बी आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन यूज़ कर रहे हैं। Then we have G. So ये आप लोगों के लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए। कुछ भी आपसे इसमें रेजोनेट अगर करता है मुझे आप लोगों ने ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना है। सो ये आप लोगों की रीडिंग थी ग्रुप नंबर वन। कुछ भी आपको पसंद आया मुझे ज़रूर बताइएगा आप कमेंट सेक्शन में। I'll see you in my next video. Take care. Bye bye.
जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर टू यानी कि ये ब्लू डायमंड सेलेक्ट किया था और जे टू आर में अगर आप लोगों का नेम इनिशियल आता है तो ये बिल्कुल आपकी रीडिंग है और हम देखेंगे कि क्या उन्हें आपकी call का intazar है या नहीं। अगर आप में लेस टू नो कॉन्टैक्ट है, अगर कॉन्टैक्ट है भी तो क्या वो आपका intazar करते हैं, क्या चल रहा है आप लोगों के कनेक्शन में, सब कुछ हम जानने की कोशिश करेंगे। So first we have Queen of Wands, then we have the Emperor, Two of Wands, the Magician, wow, Ace of Wands, the Sun, oh my God, and then we have Two of Pentacles and King of Swords. So बहुत खूबसूरत, बहुत पावरफुल एनर्जी है। I definitely feel कि आप लोग पावर कपल हैं या आप लोगों में इतनी पोटेंशियल है कि आप लोग पावर कपल बन सकते हैं, क्योंकि बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी है और स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग फायर एनर्जी मुझे फील हो रही है। अगर आप फायर साइन नहीं भी हैं तो भी I feel कि आप लोग बहुत ज़्यादा पैशनेट हैं एक दूसरे के लिए, बहुत फायर है, बहुत अट्रैक्शन है एंड ऑफ कोर्स प्यार भी बहुत ज़्यादा है, हैप्पीनेस भी है, फाइट भी नज़र आ रही है, बट बहुत ज़बरदस्त कनेक्शन है, very passionate, very loving also. So यहाँ पर एरीज, लियो, सैजिटेरियस है, यहाँ पर टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न है, यहाँ पर एक्वेरियस है। यस, ये स्टार साइंस हैं, लेकिन रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। Then we have romantic feelings. So एक तो ये कंफर्मेशन आ गई कि अगर आपको फील होता है कि आपके पर्सन स्टबन हैं, गुस्से वाले हैं, ओपन अप नहीं होते हैं, तो ये बात यहाँ पर हंड्रेड एंड टेन परसेंट कन्फर्म हो गई है कि उनके दिल में आपके लिए फीलिंग्स हैं और आपके पास, आपके दिल में तो डेफिनेटली फीलिंग्स हैं ही। Then we have wedding. This situation involves marriage. So ये एक स्पेसिफिक मैसेज है कि शायद आपके पर्सन की ऑलरेडी शादी हुई भी है किसी और से या आपकी हुई भी है, बट रिगार्डलेस जो भी सिचुएशन है मुझे डेफिनेटली ये फील हो रहा है कि उनकी ये ख्वाहिश है कि उनसे आपकी शादी हो। So they are looking forward to this, you know. हम यही सोच रहे थे कि क्या वो आपकी call का intazar करते हैं या नहीं। मुझे ऐसा लगता है कि intazar करने की नौबत नहीं आती है, वो आपको call कर लेते हैं। मुझे लग रहा है कि आप इनके साथ डेफिनेटली हैं। Perfection, you are perfect for them, आप उनका अदर हाफ हैं, उनका काउंटर पार्ट हैं, परफेक्ट हैं आप उनके लिए I feel. And then we have forgiveness. So maybe कुछ हुआ आप लोगों के दरमियान जिस पर आपके पर्सन को लिटरली आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं, वो आ, वो चाहते हैं कि आप उन्हें माफ़ कर दें, उनके लिए दिल को बड़ा कर लें। एंड डेफिनेटली वो आपकी call का, आपका आपसे मिलने का, आपकी आवाज़ सुनने का हर वक्त intazar करते हैं। उन्हें आपकी आवाज़ बेहद पसंद है बिकॉज़ I feel कि यहाँ पर किसी का ताल्लुक आवाज़ से है। कोई सिंगिंग बहुत अच्छी करता है या आपकी वॉइस क्वालिटी बहुत अच्छी है, सूदिंग है, आपके बोलने का <clears throat> आई एम सॉरी अंदाज़ बहुत अच्छा है।
आ, या आप बोलने से रिलेटेड कोई काम करते हैं, आप मोटिवेशनल स्पीकर भी हो सकते हैं, आप कुछ बोलने का काम, आवाज़, आपकी आवाज़ बहुत स्पेशल है। यस, सो आपके पर्सन को डेफिनेटली आपकी आवाज़ बहुत पसंद है एंड यस, वो आपकी call का intazar इस वक्त भी कर रहे हैं। मुझे, जैसे मैंने शुरुआत में ही कहा कि लगता नहीं है कि intazar की नौबत आती है, मुझे लगता है कि आप इनके साथ कांटेक्ट में हैं। जो लोग कांटेक्ट में नहीं हैं, I feel कि बहुत जल्दी कांटेक्ट में आने वाले हैं। अगर तो सेपरेशन है किसी की, I feel कि वो सेपरेशन ख़त्म होने वाली है। आप लोग एक साथ, आपकी यूनियन नज़र आ रही है मुझे, बहुत मैजिकल, बहुत हैप्पी टाइम्स आप लोगों की ज़िंदगी में मैनिफेस्ट हो रहे हैं। आपने जो intazar किया, आपने जो कुछ भी किया, फाइनली आपको उसका फल मिलने वाला है। I feel, uh, मुझे ये भी महसूस हो रहा है कि ग्रुप नंबर टू जिन लोगों ने सेलेक्ट किया है वो बहुत कॉन्फिडेंट हैं। आप लोग अपने ऊपर बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, बहुत फोकस्ड हैं। आप आ, सारा दिन अपने पर्सन का intazar नहीं करते, बल्कि आप अपनी डेली रूटीन पर भी फोकस कर रहे हैं। अपनी ज़िंदगी में आप अच्छा काम कर रहे हैं। आप बहुत पावरफुल हैं और आप ये बात जानते हैं। आप लेस के लिए सेटल डाउन होने वाले मुझे नहीं लग रहे हैं एंड I feel कि आपकी ये बात सबसे ज़्यादा आपके पर्सन एडमायर करते हैं। उन्हें ये फील होता है कि वो आप पर रिलाई कर सकते हैं, वो आप पर ट्रस्ट कर सकते हैं, um, क्योंकि आप ज़िम्मेदारी लेते हैं चीज़ों की, आप एक्सट्रीमली पावरफुल हैं। सो I feel कि आपकी यही एनर्जी उनको आपकी तरफ और ज़्यादा अट्रैक्ट कर रही है और वो डेफिनेटली आपके साथ पोटेंशियल देखते हैं, क्योंकि उन्हें हमेशा ऐसा ही पार्टनर चाहिए था कि जिस पर वो रिलाई कर सकें, जिस पर एतबार कर सकें, जिसका उन्हें पता हो कि ये बहुत पावरफुल है। You know, आप परफेक्ट हैं उनके लिए, परफेक्ट। और I feel कि वो बहुत जल्दी आपसे कम्युनिकेट करेंगे अगर कम्युनिकेशन नहीं हो रही है। इसके अलावा बहुत मच्योर वाइब्स आ रही हैं, बहुत अच्छी स्ट्रॉन्ग स्टेबल सिक्योर वाइब्स आ रही हैं। मुझे लगता है कि ये कनेक्शन बहुत सिक्योर है, बहुत पावरफुल है। आई I mean mean, आपके पर्सन बहुत मुझे ऑथेंटिक लग रहे हैं, बहुत डिसेंट लग रहे हैं, सीरियस भी हैं। um, इसके अलावा मुझे लगता है कि बहुत रिस्पेक्ट के साथ, ऑनर के साथ आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। सो, ये इंसान बिल्कुल भी इस कनेक्शन को लेकर मजाक नहीं कर रहे, ये बहुत सीरियस हैं आपको लेकर। और अगर ये अभी आपकी ज़िंदगी में नहीं हैं तो आप लोगों ने परेशान नहीं होना क्योंकि I feel कि वो आपकी ज़िंदगी में आने वाले हैं, आप इन्हें मैनिफेस्ट कर लेंगे अपनी ज़िंदगी में और जब ये आएंगे तो ये कम्प्लीटली इन होंगे, मुझे ये महसूस हो रहा है। सो इनके दिल में आपके लिए बहुत डीप फीलिंग्स हैं, बहुत प्यार है और ये ओपन अप भी होंगे आपके साथ because we have this sun. वो बहुत खुश होते हैं जब आप उन्हें call करते हैं, आपकी आवाज़ सुनकर वो बहुत खुश होते हैं। वो फिर से उन्हें ऐसे लगता है कि अपने यूथ में चले गए हैं, फिर से यंग हो गए हैं। ऐसा नहीं है कि ये कोई बूढ़े इंसान हैं, नो, मतलब कि बहुत ही फ्रेश हो जाते हैं एकदम से। उन्हें महसूस होता है कि वो बहुत खुश हैं और हर चीज़ अच्छी लगने लग जाती है जब आपकी आवाज़ सुनते हैं। सो डेफिनेटली आपका बहुत intazar करते हैं, आपसे मिलने का, आपको देखने का, बहुत बहुत अच्छा लगता है उन्हें आपके साथ और बहुत ज़्यादा आइडियलाइज़ करते हैं आपको और उन्हें बहुत पसंद है आपका एटीट्यूड, आपका बोलना, the way you carry yourself. आप ड्रेसअप बहुत अच्छा होते हैं I feel. सो आपकी हर चीज़ ऑन पॉइंट है और वो बहुत अट्रैक्टेड हैं आपसे। सो डेफिनेटली बहुत intazar करते हैं और अभी भी कर रहे हैं। सो let's see कि अगर अभी वो आपसे कुछ कहते तो क्या कहते। चैनल्ड मैसेजेस। सो इंटुइटिवली इसमें से मैं मैसेजेस आप लोगों के लिए निकाल लूँगी। Four, one more. Okay. So first we have you are my queen and king. Wow. So queen और किंग मैंने दोनों लिखवाया था क्योंकि बिल्कुल भी जेंडर स्पेसिफिक नहीं। सो यस, आप बिल्कुल परफेक्ट हैं उनके लिए। जो बात मैं पहले कर रही थी बिल्कुल वैसा ही मैसेज आया कि आप उनके लिए क्वीन हैं, अगर आप मेल हैं तो आप उनके किंग हैं और वो आपको बिल्कुल एक क्वीन या किंग की तरह ही ट्रीट करना चाहते हैं। I am ready to fix everything. So यही मुझे फील हो रहा था कि आपके पर्सन बहुत मच्योर हैं, उन्हें पता है कि चीज़ों को कैसे ठीक करना है क्योंकि ये मैनिफेस्टर हैं, ये बहुत पावरफुल हैं एंड ऑफ कोर्स आप भी बहुत ज़्यादा पावरफुल हैं, तो उन्हें पता है कि उन्होंने कैसे फिक्स करनी है हर चीज़। So they are ready to fix everything. बहुत खूबसूरत card. And then we have I want to reach out and I will. Wow. So yes, वो आपको call करेंगे, बिल्कुल करेंगे। I am stuck right now. हो सकता है कि किसी काम में थोड़े से बिज़ी हों, बट ये वो वाली स्टक एनर्जी मुझे फील नहीं हो रही जो आप सोच रहे हैं। I feel के कोई काम चल रहा है उनका जिसमें वो बिज़ी हैं, बट वो आपको call करेंगे। And then we have yes. अगर कोई भी क्वेश्चन था आपके जहन में, येस और नो क्वेश्चन, तो आपका आंसर येस है। अगर आप ये पूछना चाह रहे थे कि क्या वो मुझसे प्यार करते हैं, so your answer is yes.
वो आपको अपनाएंगे या नहीं? Your answer is yes. वो आपकी तरफ आएंगे या नहीं? Your answer is yes. So वो बिल्कुल रीच आउट करेंगे, बिल्कुल आपको call करेंगे। बहुत खूबसूरत ये रीडिंग है आप लोगों के लिए। कुछ लेटर्स और numbers. Okay, so we have 444 B, then we have number 1, और नंबर 1 द मैजिशियन का भी है, नंबर 4 एम्परर का है, H U, you are the one, O Z C, then we have R N X, X यहाँ पर दो दफ़ा आ गया, देन वी हैव 3, एन भी दो दफ़ा आ गया यहाँ पर, ट्रिपल सिक्स, ये भी 6 है। Then we have N, so N यहाँ पर तीन दफ़ा आ गया, O Y L, then we have H K T 3 3 and K A R A T rat. आप देख लीजिए इससे अगर आप कोई वर्ड बना सकें। सो ये आप लोगों के लेटर्स और नंबर्स हैं। कुछ भी आपसे रेजोनेट किया, पसंद आया आप लोगों को, मुझे आपने ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना है। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, like कीजिएगा, share कीजिएगा और subscribe करना मत भूलिएगा। जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर 3 यानी कि ये ग्रीन डायमंड सेलेक्ट किया था, ये आप लोगों की रीडिंग होगी एस टू जी में अगर आप लोगों का नेम इनिशियल आता है। सो हम देखेंगे कि क्या उन्हें आपकी call का intazar है, अगर आपकी less to no contact situation है, बट अगर नहीं भी है तो भी हम देखेंगे कि क्या उन्हें आपका intazar रहता है, क्या डायनामिक है आप लोगों के कनेक्शन की, सब कुछ हम जानेंगे। So first we have strength, the Hermit, Eight of Wands, Five of Swords, Four of Cups, Justice, King of Pentacles, Please bear with me, एक कार्ड नीचे गिर गया और इसे मैं उठा लूँ। Alright, so we have the High Priestess. So the High Priestess, the Hermit, एक चीज़ जो सबसे पहले आ, मुझे यहाँ पर नज़र आई इन दो कार्ड से कि ये कनेक्शन बहुत पावरफुल है। मुझे ये ज़रूर यहाँ पर नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन ने या तो रेजिस्ट किया है या इस कनेक्शन से इनकार किया है या आपसे दूर जाने की कोशिश की है, आपको गोस्ट करने की कोशिश की है, आपसे दूर रहने की डेलिबरेटली कोशिश की है, बट ऐसा हो नहीं पा रहा। आप लोग एक दूसरे से कई दफ़ा शायद दूर गए हैं और फिर किसी ना किसी तरह आप दोनों की बातचीत हो जाती है, किसी ना किसी तरह आप दोनों फिर से कनेक्ट हो जाते हैं। बट अगर ऐसा नहीं है तो भी मुझे फ़ील होता है कि सोल लेवल पर आप की एनर्जी वो रिसीव करते हैं, वो फील करते हैं आपको और उन्हें ऐसा लगता है कि आपके साथ कुछ ऐसा है जो वो नहीं भुला सकते हैं। कुछ है इस कनेक्शन में ऐसा मैजिकल कि आपके पर्सन नहीं भुला पा रहे हैं आपको। सो यहाँ पर टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न है, लियो है, पाइसीज, कैंसर, स्कॉर्पियो है एंड लीब्रा है। But regardless of star signs अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। Then we have new love. ये लिटरली आपका कोई नया कनेक्शन मुझे लग रहा है कुछ लोगों का, बट अगर नहीं है तो I feel के रिन्यू होने वाला है आप लोगों का यही connection. Then we have religious factors और इससे भी मुझे यही फील हो रहा है कि ये कनेक्शन बहुत डीप है। And then we have soulmate. Yes, ये या तो सोलमेट कनेक्शन है या फिर ट्विन फ्लेम कनेक्शन है डेफिनेटली। लेकिन रिगार्डलेस ऑफ लेबल्स आप बहुत ज़्यादा आपको महसूस होता है कि आप इनसे कनेक्टेड हैं। Then we have impatience. So आपके पर्सन आज के तीनों ही पाइल्स बहुत खूबसूरत थे और इसमें भी मुझे कुछ ऐसा ही नज़र आ रहा है कि वो डेफिनेटली आपकी call का intazar उन्हें होता है, बट मुझे ऐसा फील होता है कि समटाइम्स आपकी इनसे बात होती है, समटाइम्स नहीं होती है, क्योंकि मुझे लगता है कि आपके पर्सन अभी कम्प्लीटली इस कनेक्शन में इन नहीं है। यहाँ पर डीप फीलिंग्स हैं, ये बहुत मैच्योर लव है, डीप फीलिंग्स हैं, बट यहाँ पर कम्युनिकेट नहीं किया जा रहा बहुत ज़्यादा। मुझे लगता है कि आप भी ऑब्ज़र्व करते हैं उन्हें बहुत ज़्यादा, आप भी अपनी बहुत सी बातें दिल में रखते हैं, आप अपनी बहुत सी फीलिंग्स उनके साथ शेयर अभी नहीं कर रहे हैं और वो भी नहीं कर रहे हैं। इसके अलावा मुझे ये भी फील हो रहा है कि आपके पर्सन को कोई फियर है कमिटमेंट से रिलेटेड। कमिटमेंट शायद वो नहीं अभी करना चाहते हैं, क्योंकि जस्टिस मेरे लिए कमिटमेंट का कार्ड भी है। सो I feel कि जब बात एक कमिटेड कनेक्शन की या डीप कनेक्शन की आती है तो आपके पर्सन गायब हो जाते हैं, गोस्ट करने लग जाते हैं आपको, क्योंकि उनके पास जवाब नहीं होता कोई देने के लिए। वो आपको हर्ट भी नहीं करना चाहते, या मे बी किसी को उन्होंने कर भी दिया, उन्होंने आपसे कम्प्लीटली क्लियरली ये कहा कि मुझे अभी कनेक्शन में नहीं जाना है, deep connection, I am sorry, deeper connection में नहीं जाना है। आपके पर्सन को शायद उनके हार्ट चाकरा पर काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि उन्हें महसूस होता है कि उनके अंदर इतनी स्ट्रेंथ नहीं है, इतनी पावर नहीं है कि वो इन्वेस्ट कर सकें किसी डीपर कनेक्शन पर, क्योंकि शायद इस वक्त वो फोकस्ड हैं अपनी मटेरियल लाइफ में, थ्री डी लाइफ में, पैसा बनाना चाह रहे हैं, आ, काम करना चाह रहे हैं। बट मुझे यहाँ पर लव नज़र आ रहा है, लव प्रेजेंट है यहाँ पर। आपके पर्सन के दिल में आपके लिए बहुत डीप फीलिंग्स हैं एंड डेफिनेटली आपके दिल में भी हैं, बट प्रॉब्लम यह है कि आप दोनों ही बहुत ज़्यादा एक दूसरे से कन्फेस नहीं कर रहे हैं। एंड ऑफ कोर्स उन्हें आपका intazar भी रहता है, उन्हें आपसे बात करने का intazar भी रहता है, आप करना भी चाहते हैं, मुझे ऐसे लगता है आप करते भी हैं उन्हें टेक्स्ट मैसेजेस, कॉल्स, वो जवाब नहीं देते हैं और समटाइम्स कोई बहुत ही बोरिंग सा बुरा सा जवाब दे देते हैं आपको, आप फिर हर्ट होते हैं और फिर आप भी खामोश हो जाते हैं। कुछ इस तरह की सिचुएशन मुझे नज़र आ रही है। वो बहुत अच्छे से आपको रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं आपकी बातों का, हालांकि वो बहुत खुश होते हैं जब आपका मैसेज स्क्रीन पर आता है, बहुत खुश होते हैं जब आप मैसेज करते हैं, लेकिन वो कोई बुरा सा जवाब देते हैं जानबूझ कर ताकि कनेक्शन ना बने। वो जानबूझ कर रोक रहे हैं इस कनेक्शन को, हालांकि फीलिंग्स बहुत ज़्यादा हैं और इसके बहुत से रीज़न्स हो सकते हैं, आप लोगों को ऑलरेडी पता होगा कि क्या रीज़न है। बट I feel कि इस तरह से वो अगर करते रहेंगे, एक ना एक दिन वो ओपन अप हो जाएंगे, एक ना एक दिन वो ज़रूर ओपन अप होंगे आपके सामने, क्योंकि लव डेफिनेटली यहाँ पर है। डेफिनेटली आपके पर्सन को रियलाइज़ हो रहा है कि ये कनेक्शन बहुत डीप है, आप डिफरेंट हैं, आप हर आ, आप आम इंसान नहीं हैं, जितने भी लोगों से वो मिलते हैं आप उनसे सबसे डिफरेंट हैं और वो ये बात जानते हैं। कुछ लोगों के लिए ये भी फील हो रहा है कि शायद उनका कोई लीगल मैटर चल रहा हो, मे बी उनकी पहले डिवोर्स हो चुकी है एक दफ़ा और इस वजह से वो थोड़ा सा डरते हैं, फौरी तौर पर दोबारा एक और कनेक्शन में नहीं आना चाहते हैं। सो उस डिवोर्स ने उनके जहन पर, उनके दिल पर काफ़ी असर छोड़ा और इसी वजह से शायद वो अभी डरते हैं नए कनेक्शन में जाने से। बट ये कनेक्शन आप लोगों का रिन्यू होगा और ये बहुत से लोगों के लिए न्यू लव है, ये नए इंसान हैं जो आपकी ज़िंदगी में आए हैं और ये आपको गोस्ट करते हैं या आपको बताते नहीं हैं डीप डीप डाउन क्या चल रहा है उनके दिल में। बट बहुत खुश होते हैं जब आपका मैसेज आता है, call आती है, उनका दिल भी बहुत करता है कि वो आपसे कम्युनिकेट करें, लेकिन वो जानबूझकर आपको बुरा सा रिस्पॉन्स देते हैं ताकि आप उन्हें दोबारा करें ही ना, क्योंकि वो आपसे लड़ना नहीं चाहते, आपको हर्ट नहीं करना चाहते और अभी वो डीपर कनेक्शन के लिए रेडी नहीं हैं। सो ये मुझे उनकी एनर्जी नज़र आ रही है। अब हम उनकी तरफ से आपके लिए चैनल्ड मैसेजेस देख लेते हैं और एक मैसेज हमारे पास आ गया है। Three, four and five. Okay, So first we have I need to be alone for a while. तो यस, उन्हें अलोन टाइम चाहिए क्योंकि वो विदिन जा रहे हैं, वो नहीं समझ पा रहे हैं कि ये कनेक्शन क्या है, क्या वाकई उन्हें आपसे इतना ज़्यादा प्यार हो गया है, क्या कर सकते हैं वो अपनी फीलिंग्स का, सारी चीज़ों के बारे में सोच रहे हैं और उन्हें अभी अकेला रहना है, वो आपसे ये कह रहे हैं। Then we have totally heart broken. तो यस, बहुत तकलीफ़ है, दुख है उन्हें अगर आप लोग इस वक्त सेपरेशन में हैं। बट सेपरेशन अगर नहीं भी है और आप दोनों एक दूसरे से बहुत ज़्यादा बातें नहीं करते और वो डेफिनेटली आपसे बहुत ज़्यादा बात नहीं करते हैं, डिस्टेंस पर आपको रखते हैं, तो उन्हें तकलीफ़ होती है जब वो डेलिबरेटली आपको अपने से दूर करते हैं, दुख होता है उन्हें। और वो आपको ये भी बताना चाहते हैं कि उनका दिल पहले कई बार टूट चुका है और बहुत बुरी तरह उन्हें तोड़ा गया है, इस वजह से उनके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है आगे बढ़ना। I am thinking deeply, yes, वो बहुत डीप जा रहे हैं विद द हर्मिट, बहुत ये स्पिरिचुअल कार्ड भी है। आई फील सो लोनली, उन्हें बहुत अकेलापन फील हो रहा है। And then we have facing my inner demons, तो मे बी ये उनकी थॉट्स हैं जो उन्हें खाए जा रही हैं, उन, उनकी थ्री डी सेल्फ उनसे ये कहती है, उनका दिमाग कि तुम्हें हर्ट किया गया, फिर से वैसा ना हो जाए, यू नो, इस तरह की चीज़ें। तो इस वक्त वो काफ़ी ज़्यादा मुझे परेशान दिखाई दे रहे हैं। बट डेफिनेटली हमारा क्वेश्चन आज का ये था कि वो आपकी call का intazar करते हैं या नहीं। डेफिनेटली बहुत अच्छा फील होता है उन्हें जब आप call करते हैं या आपकी आवाज़ वो जब सुनते हैं, आपका intazar उन्हें रहता है, क्योंकि डेफिनेटली यहाँ पर लव प्रेजेंट है, लेकिन वो जानबूझकर इसको रोकते हैं और आपको रोकते हैं। दे पुश यू अवे, वो इसलिए क्योंकि वो रेडी नहीं है। अब हम आपके लिए कुछ लेटर्स और नंबर्स देख लेते हैं। ओके, बहुत सारे आ गए। So we have U N F, then we have Q H Y, then we have, नहीं ये एम है, this is M and K A, then we have 3 I M I F I, 6 6 6 L K two U L, then we have Y, J and 6. So ये आप लोगों के लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए इससे अगर आप कोई वर्ड बना सकें। और ये आप लोगों की रीडिंग थी ग्रुप नंबर थ्री। कुछ भी आपसे रेजोनेट किया, पसंद आया आप लोगों को, मुझे आपने ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना है। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।